हेलो फ्रेंड्स, मैं Priyanka, welcome to my channel. आज एक चाय की रेसिपी बनाएंगे। सर्दियों का मौसम है तो चाय पीना सभी को बहुत पसंद आते हैं। तो चलिए आज बनाते हैं kashmiri kahwa. ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी होते हैं, घर पे इसे बहुत आसानी से आप बना सकते हो। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। kahwa बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक सॉस पैन में पानी लेना होता है। तो यहाँ पर मैंने तीन कप पानी ले लिया है। मुझे दो कप kahwa बनाना है तो इसके लिए तीन कप पानी हमें चाहिए, क्योंकि एक कप पहले इवेपोरेट हो जाएंगे जब हम इसे उबालेंगे। फिर इसमें ऐड कर देंगे दालचीनी के टुकड़े और इलायची। इलायची को मैंने थोड़ा सा कूट लिया है, पर इसे पाउडर ना बनाए, बस हल्का सा कूट ले। साथ में हमें चाहिए सैफरन। यहाँ पर मैंने दो चुटकी भर सैफरन लिया है। अगर आपके पास सैफरन हो और वो प्योर सैफरन हो तो ही इसे डालें। फिर इसे ढक्कन लगाकर 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे उबाल लेंगे। 10 मिनट के बाद ढक्कन खोलेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो कितनी अच्छी कलर आई है और ये सैफरन का कलर है और फ्लेवर भी बहुत ही अच्छी आ रही है सारे मसालों के। फिर इसमें ऐड कर देंगे green tea लीफ, जो लंबे पत्ते वाले green tea होते हैं उसे डाल देंगे और एक चम्मच चीनी इसमें ऐड कर देंगे। ये बहुत ज़्यादा मीठा ना हो इस बात का ध्यान रखें, तभी ये बहुत टेस्टी होते हैं। तो मीठा कम करने के लिए मैंने दो कप बनाने के लिए यहाँ पर एक चम्मच चीनी का यूज़ किया है और एक चम्मच green tea लीफ हमें चाहिए। अब इसे थोड़ी सी चला देंगे और हाई फ्लेम में इसे उबाल आने देंगे, मतलब एक उबाल आने तक हमें इंतज़ार करना है। तो इसमें उबाल आ चुके हैं, आप देख सकते हो। अभी गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और उसके बाद इसे वापस से ढक्कन लगाएंगे और पाँच मिनट इंतज़ार करेंगे, ऐसे ही इसे छोड़ देंगे। फिर हमें चाहिए आमंड। यहाँ पर मैंने आमंड को भिगो रखा था और फिर उसका जो छिलका है उसे निकाल दिया है। अब इसे हमें बहुत ही फाइनली चॉप करना है। ये ऑप्शनल है पर kahwa में ये जाता ही है, अगर आपके पास है तो इसे ज़रूर डालें। तो आमंड को बहुत ही बारीकी से चॉप कर लेंगे। और उधर हमारा जो चाय है वो भी रेडी हो गए हैं। तो दो कप लेंगे और फिर इसमें ऐड कर देंगे चॉप की हुई आमंड। आमंड डालने से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छे आते हैं। अब जो करना है हमें बस चाय को छान लेना है। तो ये देखिए कितनी अच्छी कलर आई है इसकी, बहुत ही टेम्पटिंग लग रहे हैं और बहुत ज़्यादा टेस्टी है, इसका खुशबू बहुत अच्छी आती है। तो इसे घर पर ज़रूर ट्राई करके देखें। और ये जो हमारा kashmiri kahwa है वो सर्व करने के लिए एकदम से रेडी है। गर्मा गर्म इसे सर्व कर दे, ठंडा बिल्कुल ना होने दें। और इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं कि ये कैसी बनी है।
आज की ये रेसिपी आपको पसंद आते हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को दबाएं और ये रेसिपी अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ।